कदम बढ़ाया है जो आगे तो रुकने का नाम न लो, मत बैठो तुम थक कर जब तक विजय पताका थाम न लो। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 24 सितंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy की लर्निंग के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें online study point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा वहाँ पे बनाए गए करंट अफेयर्स वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज करंट अफेयर्स। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करंट अफेयर्स वीडियोज़ मिलती रहे। और दोस्तों प्लीज़ यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मोटिवेट करने के लिए एक लाइक जरूर कर दिया करिए, आपका लाइक ही जो हमारे लिए सपोर्ट और मोटिवेशन मिलता है। आज टारगेट रहते हैं पंद्रह हज़ार लाइक्स हो, तो प्लीज़ फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। पहला क्वेश्चन है, फिच ने चालू वित्त वर्ष में भारत के विकास का कितने परसेंट अनुमान निर्धारित किया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 7.8%। ठीक है, 7.8% जो तो रखा है। आपको बता दें कि वैश्विक शोध एजेंसी जो है फिच ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के विकास पूर्वानुमान को 7.8% तक बढ़ा दिया। ठीक, इससे पहले क्या था, 7.4 किया था, अब क्या कर दिया 7.8%। अब यहाँ पे फिच क्या है, आपके मन में सवाल आ रहा होगा। दोस्तों फिच ये है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी, ठीक है, वैश्विक शोध एजेंसी, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है। और इसकी स्थापना हुई थी 1914 में, ठीक, 1914 में फिच की स्थापना हुई थी। इसके फाउंडर कौन थे फिच के? तो फिच के फाउंडर दोस्तों जॉन फिच का नाम ही है जॉन फिच, उन्हीं के नाम पर ही इनकी कंपनी एजेंसी है। इसके जो वर्तमान सीईओ फिच के, तो ये हैं पॉल टेलर। और फिच का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये न्यूयॉर्क यूएसए में, ठीक है, न्यूयॉर्क यूएसए में फिच का हेडक्वार्टर है। एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है। इतने फैक्ट आपको फिच से रिलेटेड याद रखने, अक्सर एग्जाम में पूछ ले जाते हैं, ठीक है। तो इसके वर्तमान सीईओ कौन है, यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, सीईओ, वो है पॉल टेलर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ओडिशा के झारसुगुड़ा में नए हवाई अड्डे का उद्घाटन किसने किया है? दोस्तों ओडिशा के झारसुगुड़ा में नए हवाई अड्डे का उद्घाटन किया अपने prime minister Narendra Modi ji. Option A correct है। आपको बता दें प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने झारसुगुड़ा में एक नए हवाई अड्डे का उद्घाटन किया जो निवेशकों को खनिज समृद्ध क्षेत्र में आकर्षित करेगा, ठीक है। आपको बता दें झारसुगुड़ा हवाई अड्डे को केंद्र सरकार ने 75 करोड़ रुपए के योगदान के साथ 210 करोड़ रुपए के अनुमानित लागत पर ओडिशा सरकार के सहयोग से जो तो भारत के हवाई अड्डे प्राधिकरण का विकसित किया गया है। हवाई अड्डे को केंद्र की उड़ान योजना के तहत विकसित किया गया है, ठीक है। आपको बता दें कि सुरेश प्रभाकर प्रभु वर्तमान में वाणिज्य और उद्योग मंत्री, नागरिक उड्डयन मंत्री के रूप में कार्यरत, ठीक है। वर्तमान में भारत के वाणिज्य और उद्योग और नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु जी हैं। और आपको बता दें कि उड़ान यू डी ए एन यानी उड़े देश का आम नागरिक, ठीक है, उड़े देश का आम नागरिक का फुल फॉर्म है उड़ान। ये जो होते हैं क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना है। आपको बता दें ओडिशा की बात करें यहाँ पे अगर, तो ओडिशा के जो वर्तमान में सीएम है दोस्तों वो हैं नवीन पटनायक।
ठीक है, और उड़ीसा से क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है? वो है चिल्का झील। चिल्का झील जो है खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील है, ठीक है, चिल्का झील। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ओडिशा में स्थित है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा था, भारत का सबसे लंबा बांध कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है हीराकुंड बांध ओडिशा में, ठीक है, हीराकुंड नाम है इसका, और ये कहाँ स्थित है? ओडिशा में। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सिमलीपाल अभ्यारण्य जो है सेंचुरी ओडिशा में स्थित है और भारत का केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कटक में। ये जितने मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ ये बार बार एग्जाम में रिपीट होने वाले फैक्ट हैं। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक में स्थित है। वर्तमान में गवर्नर कौन है ओडिशा के? तो वर्तमान में गवर्नर है गणेशी लाल, ठीक है, गणेशी लाल जी वर्तमान में ओडिशा के गवर्नर हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो एक व्हीलर द्वीप है जिसका नाम बदलकर 2015 में अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया था, जिसका प्रयोग जो तो भारत अपने प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम के तहत जो तो इसका प्रयोग करता रहता है, ठीक है। तो इतने फैक्ट आपको उड़ीसा से रिलेटेड याद रखना। तो उड़ीसा के झारसुगुड़ा में नए हवाई अड्डे का उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने किया है, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, तेईस सितंबर दो हज़ार अठारह को प्राइम मिनिस्टर जन ने जन धन जन आरोग्य योजना कहाँ से शुरू की गई है, की जाएगी? इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी रांची, ठीक है, रांची। आपको बता दें प्रधानमंत्री मोदी जी ने तेईस सितंबर दो हज़ार अठारह को जो तो रांची झारखंड में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत कर दिए हैं। और इस योजना के तहत 10 करोड़ से अधिक परिवारों को प्रत्येक परिवार को हर वर्ष 5 लाख का जो तो स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा, ठीक है। 10 करोड़ से अधिक परिवारों को प्रत्येक जो है तो हर वर्ष 5 लाख का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा, ठीक है। तो प्रधानमंत्री ने जन आरोग्य योजना कहाँ से शुरुआत की है? झारखंड के रांची से। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तेईस सितंबर को इसकी शुरुआत हुई है, ठीक है। ये परियोजना से रिलेटेड अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। और यहाँ पे दोस्तों बात करें झारखंड की तो राजधानी है रांची और वर्तमान में जो यहाँ के सीएम है वो है रघुवर दास, ठीक है, सीएम रघुवर दास, गवर्नर है द्रौपदी मुर्मू। गवर्नर कौन है? द्रौपदी मुर्मू। झारखंड से रिलेटेड आपको बता दें प्रचुर मात्रा में खनिज उत्पादन कारण इसे भारत का रूर का भी कहा जाता है, ठीक है, भारत का रूर झारखंड को कहा जाता है, प्रचुर मात्रा में खनिज उत्पादन कारण। और यहाँ पे एक जो जलप्रपात स्थित है हुंडरू जलप्रपात, ठीक है, हुंडरू जलप्रपात जो है कहाँ स्थित है? झारखंड में। और इसके अलावा बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ये भी झारखंड में स्थित स्थित है, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। तो तेईस सितंबर दो हज़ार अठारह को प्रधानमंत्री ने जन आरोग्य योजना कहाँ से शुरू की है? तो ये की है झारखंड की राजधानी रांची से। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन में बढ़ने से पहले यदि आप रेलवे ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी करें, आपका एग्जाम है तो आपके लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट सीरीज जो है लेकर आ गया हूँ। टोटल थर्टी मॉक टेस्ट आपको मिल जाएंगे और मात्र वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में। लेकिन आप हमारे चैनल में सब्सक्राइबर हैं, आप हमारे स्टूडेंट हैं तो आपके लिए ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको एक कोड डालना होगा, स्पेशल स्टडी स्पेशल करके कोड आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं मॉक टेस्ट और अपने मॉक टेस्ट को आप हमारे अपने मोबाइल से, लैपटॉप से या किसी सिस्टम से दे सकते हैं ऑनलाइन, ठीक है। हूबहू ऑफिशियल आरआरबी पैटर्न पर आधारित है, आप दे सकते हैं यदि आपको एग्जाम है आरआरबी का। चलिए अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है बाईस सितंबर दो हज़ार अठारह को भारत की पहली कोयला गैसीफिकेशन आधारित उर्वरक इकाई के लिए प्लाक का अनावरण कहाँ से किया गया?
करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी तलचर से, ठीक है। आपको बता दें, प्रधानमंत्री मोदी जी ने 22 सितंबर को ओडिशा के झारसुगुड़ा में पश्चिमी ओडिशा के पहले हवाई अड्डे के तलचर में एक उर्वरक संयंत्र समेत कई विकास परियोजनाओं की शुरुआत की है और यह भारत का पहला ऐसा संयंत्र होगा जिसमें कोयले की गैस पर आधारित उर्वरक इकाई होगी और इस संयंत्र में प्राकृतिक गैस का उत्पादन भी किया जाएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है option B Talcher. Question number five है, सितंबर 2018 को किस राज्य सरकार ने नीला कुरुंजी पौधे की सुरक्षा के लिए एक नोबेल योजना की घोषणा की है? करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी तमिलनाडु। आपको बता दें तमिलनाडु गवर्नमेंट ने नीला कुरुंजी स्ट्रोबिलेंथ कुंथियानस, इसका जो वैज्ञानिक नाम है नीला कुरुंजी का स्ट्रोबिलेंथ कुंथियानस, और आपको बता दें कि पौधे की सुरक्षा के लिए नोबेल योजना की घोषणा की है। बता दें दोस्तों कि यह जो नीला कुरुंजी के फूल 12 साल में केवल एक बार खिलते हैं, ठीक है। तो ये नीला कुरुंजी जो 12 साल में एक बार खिलते हैं। यहाँ पे दोस्तों बात करें अगर तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई और वर्तमान में जो गवर्नर है वो बनवारी लाल पुरोहित, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मैन बुकर पुरस्कार के लिए अंतिम दौर तक पहुंचने वाली सबसे कम उम्र की लेखिका का क्या नाम है? लेखिका का नाम क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डेजी जॉनसन। आपको बता दें कि ब्रिटिश लेखिका डेजी जॉनसन माँ बेटी वाले अपने उपन्यास एवरीथिंग अंडर को लेकर 2018 के प्रतिष्ठित मैन बुकर पुरस्कार के लिए 20 सितंबर को अंतिम दौड़ में पहुंचने वाली सबसे कम उम्र की लेखिका बन गई हैं और डेजी मात्र 27 साल की हैं। अब यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है मैन बुकर पुरस्कार की, इससे रिलेटेड काफ़ी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। मैन बुकर पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? 1969 में, ठीक है। और ये लंदन जो तो इंग्लैंड के द्वारा दिया जाता है पुरस्कार, और कॉमनवेल्थ जितने भी कॉमनवेल्थ राष्ट्र हैं उसके द्वारा अंग्रेजी उपन्यास के लिए जो तो प्रतिवर्ष ये पुरस्कार दिया जाता है मैन बुकर पुरस्कार, ठीक है। तो मैन बुकर पुरस्कार के लिए अंतिम दौर तक पहुंचने वाले सबसे कम उम्र के लेखक क्या नाम है? लेखिका का नाम है डेजी जॉनसन, मात्र उम्र है सत्ताईस वर्ष की, और उनकी जो उपन्यास है एवरीथिंग अंडर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, एविया इंद्र एयरफोर्स अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जा रहा है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रूस और भारत के बीच, ठीक है। एविया इंद्र एयरफोर्स अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जा रहा है? रूस और भारत के बीच। आपको बता दें कि भारत और रूस की वायुसेनाएं बारह दिवसीय अभ्यास एविया इंद्र में भाग ले रही हैं, जो द्विपक्षीय परिदृश्य में आतंकवाद रोधी अभियानों पर केंद्रित हैं। और इसका दूसरा चरण 10 दिसंबर से 22 दिसंबर तक जोधपुर में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। जोधपुर राजस्थान में आता है, ठीक है। तो एविया इंद्र एयरफोर्स अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जा रहा है? रूस और भारत के बीच, ठीक है। रूस की राजधानी है मॉस्को, और जो मॉस्को है ये मॉस्कोवा नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। रूस की जो राजधानी मॉस्को है, मॉस्को है, मॉस्कोवा नदी के तट पर बसा हुआ है, ठीक है। ये नदी का नाम है मॉस्कोवा, ठीक है। और आपको बता दें रूस के जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं वो हैं व्लादिमीर पुतिन। और आप सबको पता है कि रूस जो है क्षेत्रफल दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश है।
अब देख लेते हैं दोस्तों कल की वीडियो का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में किस अभिनेत्री को स्मिता पाटिल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी अनुष्का शर्मा। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, सभी लोग कमेंट करेंगे। सेल का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? आपको बताना है शशि शंकर, एम के सुराना, अनिल कुमार, इनमें से कोई नहीं। आपने कल की वीडियो देखी हुई तो आपको आंसर पता होगा, नहीं वीडियो देखी जस्ट यहाँ पे प्ले होगी देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके साथ साथ भी बहुत सारी वीडियोज़ मैं आपके लिए बनाता हूँ। बहुत कम लोग कमेंट करते हैं, लाखों लोग देखते हैं लेकिन कमेंट मात्र एक दो हज़ार आते हैं। ऐसा क्यों है दोस्तों? ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करिए ताकि आपको चीज़ें याद रहें। उसके बारे में, सेल के बारे में आपको बहुत सारी जानकारी लिखना है। सेल क्या है, सेल की स्थापना कब हुई थी, वर्तमान चेयरमैन कौन है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है। जितने भी मैं फैक्ट आपको बता दूँ तो आप लोग लिखते क्यों नहीं है फैक्ट साथ में, ताकि आपको चीज़ें याद रहती है। आप लिख देते हैं जो चीज़ तो आपको बिल्कुल कंठस्थ हो जाती है, चीज़ें माइंड में स्टोर हो जाती हैं, ठीक है। तो ज़रूर प्रयास किया करिए कि आप लोग लिखा करिए और डेली हमारा करंट अफेयर्स की वीडियोस भी देखा करिए। काफ़ी सारे मैं फैक्ट आपको बताता हूँ जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। लगभग 10 से 15 मिनट की वीडियो में आपके इतने सारे क्वेश्चन लगभग रेडी हो जाते हैं, ठीक है दोस्तों। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। उसके पहले बता दूँ रेलवे ग्रुप डी एग्जाम के लिए एक पीडीएफ फाइल नोट्स तैयार की गई एलबुक पब्लिशर द्वारा। तीस रुपये की बुक है, रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका रेलवे ग्रुप डी एग्जाम है तो रिवीजन के लिए बुक परचेज कर परचेज कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।